Good morning class 9th। कल हमने आपको प्रायिकता लेसन के कुछ महत्वपूर्ण सूत्र, परिभाषाएँ, गुण इत्यादि बताए थे और आशा करते हैं कि आपने उसे अपनी कॉपी पे नोट कर लिया होगा। आज हम प्रायिकता का अभ्यास 15.1 के क्वेश्चन 1 और 2 समझाने जा रहे हैं। इसको धीरे-धीरे समझिएगा जिससे ये नया लेसन है आपको अच्छे से समझ में आए और उच्च कक्षाओं में आपको इसकी आवश्यकता पड़ेगी प्रायिकता की लेसन की। तो इसमें प्रश्न एक है कि एक क्रिकेट मैच, एक क्रिकेट मैच में एक महिला बल्लेबाज खेली गई 30 गेंदों में 6 बार चौका मारती है। चौका ना मारे जाने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले प्रश्न में देखिए कि महिला ने कितनी गेंद खेली वो लिख लेंगे। कुल खेली गई गेंदों की संख्या बराबर 30। फिर गेंदों की संख्या जिन पे चौका नहीं मारा गया वो निकाल लेंगे। 6 बार चौका मारा गया है तो नहीं मारा गया क्या करेंगे, 30 में से 6 घटा देंगे तो 24 आ जाएगा। अब जो कल हमने आपको सूत्र बताया था कि किसी भी घटना के होने की प्रायिकता पी ई से डिनोट लिखी जाती है, तो ये पी ई बराबर अभिप्रयोगों की संख्या जिसमें घटना घटी है बटे अभिप्रयोगों की कुल संख्या। तो पी चौका नहीं मारा गया बराबर गेंदों की संख्या जिन पे चौका नहीं मारा गया बटे कुल गेंदों खेली गई गेंदों की संख्या। तो इसमें क्या आप लिखेंगी, गेंदों की संख्या जिन पे चौका नहीं मारा गया तो उस पे आप लिख, लिखेंगी 24 और कुल खेली गई गेंदों की संख्या क्या आप लिखेंगी, उसको लिखेंगी 30, है ना। तो पी और घटना क्या है, चौका नहीं मारा गया बराबर चौबीस बटे तीस। अब छः के पहाड़े से ये दोनों अंश और हर कट जाएंगे, छः चौक चौबीस और छः पंजे तीस। तो पी प्रायिकता चौका नहीं मारे जाने की बराबर चार बटे पाँच, ये आपके पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि दो बच्चों वाले 1500 परिवारों का यदृच्छा यानी रैंडम, मतलब कोई भी चुन लेना, चयन किया गया है और निम्नलिखित आंकड़े लिखे गए हैं। तो पहले कॉलम में लिखा है, पहले उसमें परिवार में लड़कियों की संख्या, तो पहले में 2, दूसरे में 1, तीसरे में 0। और परिवार की कुल संख्या क्या है, 2 लड़कियां जिसमें हैं 475 है, एक लड़कियां जिसमें हैं वो 814 परिवार हैं और कोई भी लड़की नहीं है वो ऐसे 211 परिवार हैं। अब इस आंकड़ों के आधार पे आपको यादृच्छा चुने गए उस परिवार की प्रायिकता ज्ञात करनी है जिसमें पहला 2 लड़कियां हों। तो चलिए हम आपको दूसरा का पहला पार्ट बताने जा रहे हैं। दिया गया है, क्या दिया गया है ये लिख लेंगे, परिवारों की कुल संख्या बराबर 1500, ये प्रश्न में दिया है।
और परिवारों की संख्या जिसमें दो लड़कियाँ हैं वो नीचे देखिए रेड से है चार सौ पचहत्तर, वो लिख लेंगे। अब प्रायिकता दो लड़कियाँ होने की बराबर परिवारों की संख्या जिसमें दो लड़कियाँ हैं बटे परिवारों की कुल संख्या। तो अब ये परिवारों की संख्या जिसमें दो लड़कियाँ हैं वो चार सौ पचहत्तर है और कुल परिवार कितने हैं, पंद्रह सौ परिवार हैं। तो इसको हम काटेंगे तो आपका जो है काटते जाने, पाँच के पहाड़े से काटते जाइए तो ये आ जाएगा उन्नीस बटे साठ, यानी दो लड़कियों के वाले परिवारों के होने की प्रायिकता उन्नीस बटे साठ है। अब इसका सेकंड पार्ट है कि एक लड़की हो तो इसको हम ज्ञात करने जा रहे हैं। तो इसमें देखिए हल में दूसरा पार्ट पहले की तरह लिखेंगे, दिया गया है परिवारों की कुल संख्या बराबर पंद्रह सौ। अब आप आइए ऊपर जो आंकड़े दिए हुए हैं, परिवारों की संख्या जिसमें एक लड़की है वो आठ सौ चौदह है। तो हम फार्मूला लिखेंगे, प्रायिकता एक लड़की होने की बराबर परिवार की संख्या जिसमें एक लड़की है बटे परिवारों की कुल संख्या। तो प्रायिकता एक लड़की है बराबर आठ सौ चौदह बटे पंद्रह सौ। इसको भी हम काट देंगे, दो के पहाड़े से कटेगा तो प्रायिकता एक लड़की होने की बराबर चार सौ सात बटे सात सौ पचास, ये इसका दूसरे पार्ट का आंसर आ जाएगा। अब थर्ड पार्ट देखिए कि कोई लड़की ना हो, तो इसको आगे हम बता रहे हैं। तो हल में देखिए थर्ड पार्ट दिया गया है परिवारों की कुल संख्या पंद्रह सौ, जैसे कि बाकी दोनों पार्ट में लिखा था, लेकिन परिवारों की संख्या जिसमें कोई लड़की नहीं है, तो अब ज़ीरो वाले कॉलम में आंकड़ों में आइए तो उसके नीचे रेड में लिखा है दो सौ ग्यारह, तो दो सौ ग्यारह परिवार में कोई भी लड़की नहीं है। तो अब प्रायिकता कोई भी लड़की ना हो बराबर परिवारों की संख्या जिसमें कोई लड़की नहीं है बटे परिवारों की कुल संख्या। तो कोई लड़की नहीं है बराबर क्या है दो सौ ग्यारह और कुल परिवार कितने हैं पंद्रह सौ। तो प्रायिकता कोई लड़की ना होने की दो सौ ग्यारह बटे पंद्रह सौ। अब ये अंक कटेगा नहीं तो इसको हमने जित-, जितना आया है एज it is लिख दिया है, तो ये आंसर हो गया। अब इसके बाद लास्ट में लिखा है साथ ही ये भी जांच करिए कि इन प्रायिकताओं का योगफल एक है या नहीं। कल हमने आपको महत्वपूर्ण परिभाषाओं में बताया था कि किसी भी घटना के होने की प्रायिकता ज़ीरो और एक के बीच में होती है, जिसमें ज़ीरो भी शामिल है और एक भी शामिल है। तो आइए हम चेक करते हैं। कैसे चेक करेंगे? तो पहले तीन जो आंसर आए हैं उनको हम ऐड कर लेंगे। तो अब लिख लेंगे इसके पार्ट में कि दो लड़कियाँ होने की प्रायिकता का आंसर आया था उन्नीस बटे साठ, एक लड़की होने की प्रायिकता का आंसर आया था चार सौ सात बटे सात सौ पचास और कोई लड़की ना होने की प्रायिकता आई थी दो सौ ग्यारह बटे पंद्रह सौ। अब प्रायिकताओं का योगफल हमने लिख दिया है उन्नीस बटे साठ प्लस चार सौ सात बटे सात सौ पचास प्लस दो सौ ग्यारह बटे पंद्रह सौ। तो इसको जब एलसीएम लेके जोड़ेंगे, एलसीएम लेने में एलसीएम पंद्रह सौ आएगा और उसके बाद आप तो ये भिन्नों को जोड़ना जानती ही हैं। जोड़ने के बाद अंश में जब जोड़ेंगे तो पंद्रह सौ आ जाएगा और हर पंद्रह सौ है, दोनों को काटेंगे तो एक। तो इस तरह से जांच हो गई कि प्रायिकताओं प्रायिकताओं का योगफल सदैव एक के बराबर होता है, चाहे जितनी भी घटनाएं घटित हों। तो बच्चों ये सवाल हमने आपको जो बताए हैं, तो जो भी सवाल का जो पार्ट करना है आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, वीडियो से इसको समझ लीजिए और स्क्रीनशॉट से सारे पार्ट कॉपी में कर लीजिएगा। हम थोड़े-थोड़े प्रश्न करा रहे हैं जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा।